FD में तो गारंटीड रिटर्न्स के बारे में आपने सुना ही होगा, पर क्या आप जानते हैं कि म्यूचुअल फंड के रिटर्न्स भी गारंटीड हो सकते हैं? क्यों? यह सुनकर आप चौंक गए ना, पर यह सही है। जी हाँ, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे ही टाइप के म्यूचुअल फंड की जिसका नाम है target maturity plans, जिनके रिटर्न भी गारंटीड होते हैं और यह किसी साधारण FD की अपेक्षा बढ़िया रिटर्न्स जनरेट करते हैं। तो क्या है यह target maturity plans और क्या आपको इनमें इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं, जानेंगे इस इंफॉर्मेटिव वीडियो में। सबसे पहले तो आप यह समझ लें कि अगर आपने किसी टारगेट मैच्योरिटी प्लान में 1 लाख रुपए का इन्वेस्ट किया है 5 सालों के लिए, तो टैक्स काटने के बाद इसमें आपको कुल रिटर्न मिलेगा 1,41,070 रुपए। वहीं पर अगर आपने यही पैसा 5 सालों के लिए किसी FD में लगाया होता तो टैक्स कटने के बाद आपको मिलता 1,26,630 रुपए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पोस्ट टैक्स रिटर्न के मामले में टारगेट मैच्योरिटी प्लान किसी FD से काफी बेहतर है। पर यही सब कुछ नहीं है, इस वीडियो में आगे जानेंगे और भी इसके अधिक फायदे। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं कि यह टारगेट मैच्योरिटी फंड होते क्या हैं और कैसे काम करते हैं। टारगेट मैच्योरिटी फंड एक पैसिव डेट फंड होता है जिसका एक फिक्स्ड मैच्योरिटी डेट होता है और यह किसी डेट इंडेक्स को ट्रैक करता है। इसके काम करने का तरीका आप काफी कुछ एक साधारण FD जैसा ही मान सकते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं कि डेट फंड क्या है और कैसे काम करते हैं तो इसके ऊपर मैंने पूरी प्लेलिस्ट बना रखी है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आप तो जानते ही होंगे कि ऐसे काफी सारे म्यूचुअल फंड हैं जो डेट की कैटेगरी में आते हैं, जैसे long term debt, gilt fund या फिर कॉर्पोरेट डेट फंड। पर यह टारगेट मैच्योरिटी फंड की तरह से नहीं होते और काफी अधिक जोखिम वाले होते हैं। जैसा आप लोगों को समझाया जाता है अधिकतर एजेंट्स के द्वारा कि किसी भी प्रकार के डेट फंड्स में आप इन्वेस्ट कर दें तो आपका पैसा सुरक्षित रहता है, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि ऐसे कई तरह के डेट फंड हैं जो एक इक्विटी फंड से भी ज्यादा रिस्की हैं। पर यह टारगेट मैच्योरिटी प्लान्स ऐसे म्यूचुअल फंड है जिनमें आपको फिक्स्ड रिटर्न भी मिलता है और इनमें कोई इंटरेस्ट रेट से जुड़ी हुई फ्लक्चुएशन या फिर डिफॉल्ट होने का खतरा भी नहीं रहता है। वैसे भी जैसे जैसे इंटरेस्ट रेट बढ़ते जाते हैं तो उस दशा में टारगेट मैच्योरिटी प्लान्स और भी ज्यादा बेहतरीन हो जाते हैं और ये साधारण डेट फंड से अधिक रिटर्न जनरेट करते हैं। Target maturity fund fix income securities में निवेश करते हैं, जैसे कि सरकारी बॉन्ड, स्टेट डेवलपमेंट लोन और PSU या फिर हाई क्वालिटी कॉर्पोरेट के द्वारा इशू किए गए बॉन्ड्स। जैसा मैंने आपको पहले ही बताया था कि ऐसे फंड एक डेट इंडेक्स को ट्रैक करते हैं और उस इंडेक्स में भी तरह तरह के बॉन्ड्स मौजूद रहते हैं और इनको उनकी मैच्योरिटी तक रखा जाता है। जो भी बॉन्ड समय समय पर मैच्योर होते जाते हैं उन्हें भी फंड में री इन्वेस्ट कर दिया जाता है और जब भी फंड की मैच्योरिटी हो जाती है तो इन्वेस्टर को पूरा पैसा वापस लौटा दिया जाता है। अब आइए यह समझते हैं कि टारगेट मैच्योरिटी फंड में इन्वेस्ट करने के फायदे क्या क्या हैं। सबसे बड़ा फायदा यह है कि इनका एक्सपेंस रेशियो बहुत ही कम रहता है किसी आम म्यूचुअल फंड की अपेक्षा। आप देखेंगे कि किसी भी इक्विटी म्यूचुअल फंड का जो एक्सपेंस रेशियो होता है वह 1 से 2.5% तक का होता है, पर target maturity plans में एक्सपेंस रेशियो 0.15 से 0.4% तक ही रहता है। एक्सपेंस रेशियो इतना कम रहने से आपका रिटर्न्स काफी बढ़ जाता है। टारगेट मैच्योरिटी फंड का दूसरा फायदा यह है कि इसमें डिफॉल्ट होने का खतरा नहीं है, क्योंकि इसमें अधिकतर सरकारी बॉन्ड्स ही होते हैं। अगर आप इन फंड्स को उनके मैच्योरिटी पीरियड तक होल्ड करते हैं तो फिर घटते या बढ़ते हुए ब्याज दरों का इन फंड्स पर कोई विशेष प्रभाव नहीं पड़ता है। सबसे बड़ा फायदा जो target maturity plans में नजर आता है वह है कि इनके रिटर्न्स प्रेडिक्टेबल होते हैं, यानी आप पहले से पता कर सकते हैं कि आपको इसमें इन्वेस्ट करने में कुल कितना रिटर्न मिलेगा, जैसा किसी बैंक की FD में होता है। इसके रिटर्न्स को पता करने के लिए आपको बॉन्ड यील्ड वैल्यू को देखना होगा, जिससे आपको यह समझ में आ जाएगा कि वह फंड आपको कितना रिटर्न जनरेट करके देने वाला है। दोस्तों, मैं आपको फिर से एक बार कहना चाहूंगा कि अगर आपको डेट फंड या उससे जुड़े हुए शब्दों को समझने में परेशानी हो रही है तो आप सबसे पहले debt mutual fund master class वाली प्लेलिस्ट जरूर देखें, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अब आप यहाँ पर पूछ सकते हैं कि target maturity plans के रिटर्न्स तो काफी कुछ बैंक की FD से मिलते हैं, तो क्यों ना हम लोग FD में ही निवेश करें। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि हो सकता है कि कुछ बैंकों में FD पर अधिक रिटर्न्स मिल रहे हों, पर टैक्स काटने के बाद में जो इफेक्टिव रिटर्न आता है वह आपको टारगेट मैच्योरिटी फंड में ही अधिक मिलता है, जिसके बारे में आगे बात करेंगे। जहां एक और आपको बैंक FD में लिक्विडिटी की समस्या रहती है, यानी आपका पैसा उतने समय के लिए लॉक हो जाता है जब तक आपकी FD है। हालांकि आप इसे तोड़ भी सकते हैं, पर उसमें काफी चार्जेस लगते हैं। वहीं पर टारगेट मैच्योरिटी फंड काफी लिक्विड है और उन्हें आप कभी भी बेच सकते हैं। हालांकि इसमें भी थोड़े बहुत चार्ज लगते हैं, पर वह एक FD से काफी कम रहते हैं। target maturity plans भी तरह तरह की मैच्योरिटी में आते हैं और आप 1 साल से लेकर के 10 साल तक की मैच्योरिटी वाले फंड्स को खरीद सकते हैं। अब आइए बात करते हैं कि क्या यह सही समय है टारगेट मैच्योरिटी फंड में इन्वेस्ट करने का। तो इसका सीधा उत्तर है कि जी हाँ, यह बिल्कुल सही समय है टारगेट मैच्योरिटी फंड में इन्वेस्ट करने के लिए, और इसका कारण मैं आपको अभी बताता हूँ। आप देख सकते हैं यह चार्ट जिसमें पिछले 10 सालों के बॉन्ड यील्ड को दिखाया गया है। यहाँ पर 2021 वाला समय देखें जब महंगाई बिल्कुल नीचे थी और उसी के हिसाब से बॉन्ड यील्ड भी 4.5-5% के आसपास थे। पर इसके बाद जैसे जैसे महंगाई बढ़ी है उसी तरह से बॉन्ड यील्ड भी बढ़ी है और आप देख सकते हैं कि आज की दशा में यह लगभग 7.25-7.5% के आसपास है। तो इस ग्राफ की मदद से मैं आपको यही बताना चाहता हूं कि आपको जो भी रेट ऑफ रिटर्न मिल रहा है आज की दशा में काफी अधिक मिल रहा है और हो सकता है कि आने वाले समय में यह स्थिर हो जाए और उसके बाद घटने लगे। इसलिए आपको अभी से ही इन रेट्स को लॉक कर देना चाहिए। मेरे हिसाब से अगर कोई ऐसा निवेशक है जो अपने इन्वेस्टमेंट में थोड़ी बहुत सेफ्टी चाहता है और जिसका नजरिया 3 से 5 साल तक का है, तो उसे टारगेट मैच्योरिटी प्लान्स में इन्वेस्ट करने के बारे में सोचना चाहिए। टारगेट मैच्योरिटी प्लान उन लोगों के लिए भी काफी फायदेमंद है जिनके पास में अभी हाल फिलहाल में काफी एकमुश्त पैसा मौजूद है और वह उसे सेफली कहीं इन्वेस्ट करने का सोच रहे हैं। जैसे हमने कुछ देर पहले बात की, टारगेट मैच्योरिटी फंड के रिटर्न्स FD से अधिक होते हैं और इसी बात को प्रूफ करने के लिए हमने एक कैलकुलेशन की जिसे आप इस टेबल में देख सकते हैं। अपनी इस कैलकुलेशन में मैंने 5 साल का मैच्योरिटी पीरियड लिया है। तो मान लें कि किसी ने 5 साल के टारगेट मैच्योरिटी प्लान में 1 लाख रुपए का इन्वेस्ट किया और वहीं पर 1 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट SBI की FD में भी किया गया। अब यहाँ बात करेंगे इंटरेस्ट रेट की, तो फिर टारगेट मैच्योरिटी प्लान में जो इफेक्टिव यील्ड आता है 5 साल का वह है 7.75% और वहीं SBI का 5 साल का FD लगभग 6.5% का रिटर्न दे रहा है। हालांकि 5 साल की FD में कई बैंक ऐसे भी हैं जो 7.5% का भी रिटर्न दे रहे हैं, पर हमने यहाँ पर अपनी कैलकुलेशन में SBI की FD को लिया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 5 सालों के बाद टारगेट मैच्योरिटी फंड में आपको कुल रिटर्न मिलता है 1,46,784 और FD में मिलता है 1,38,042। पर यह रिटर्न अभी भी टैक्स काटने से पहले का है और इफेक्टिव रिटर्न वही होगा जो टैक्स काटने के बाद होगा। टैक्सेशन के मामले में टारगेट मैच्योरिटी फंड बाजी मार ले जाता है, क्योंकि अगर आपने इन्वेस्टमेंट को 3 साल तक होल्ड किया है तो आपको जो भी गेन्स होंगे वह होंगे लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स और इसके लिए आपको केवल 20% की दर से टैक्स देना होगा और वह भी इंडेक्सेशन बेनिफिट के साथ में। इंडेक्सेशन बेनिफिट एक स्पेशल बेनिफिट यानी कि फायदा होता है जिसमें आपके कुल फायदे में से महंगाई से जुड़ी हुई संख्याओं को निकाल दिया जाता है। तो अगर टारगेट मैच्योरिटी फंड में इन्फ्लेशन को एडजस्ट करके इंडेक्सेशन कॉस्ट निकाली जाएगी तो वह आती है 1,18,214 रुपए। पर FD में आपको इसका फायदा बिल्कुल भी नहीं मिलेगा और इसमें आपको आपके टैक्स स्लैब के हिसाब से ही टैक्स लगेगा। तो अब निकालते हैं कि आपको 5 सालों बाद में कुल कितना फायदा हुआ है और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि टारगेट मैच्योरिटी फंड में कुल फायदा हुआ 28,570 रुपए, ना कि 46,784। और ऐसा इसलिए है क्योंकि इसमें इंडेक्सेशन कॉस्ट को माइनस कर दिया गया है। वहीं अगर आप एक FD को देखेंगे तो कुल फायदा निकल कर आया 38,042 रुपए। अब टैक्स रेट की बात करें जो हमने यहाँ पर सबसे अधिकतम लिया है, तो टारगेट मैच्योरिटी फंड में आपको 3 साल से ऊपर 20% टैक्स लगेगा, वह भी इंडेक्सेशन बेनिफिट के साथ में। पर FD के रिटर्न्स पर आपको 30% का टैक्स लगेगा। अब आपको टारगेट मैच्योरिटी प्लान में 5,714 रुपए का टैक्स और FD में 11,412 रुपए का टैक्स देना होगा। तो इस तरह से कुल पोस्ट टैक्स रिटर्न 5 सालों के बाद मिलता है 1,41,070 रुपए टारगेट मैच्योरिटी प्लान में और 1,26,630 रुपए SBI के 5 साल की FD में। अब इस कैलकुलेशन को देखते हुए आप डिसाइड करें कि आपको कौन से इन्वेस्टमेंट के साथ में जाना चाहिए। अब चलिए जानते हैं कि ऐसे कौन से बेस्ट टारगेट मैच्योरिटी प्लान है जिनमें आपको निवेश करने के बारे में सोचना चाहिए। यहाँ पर आप एक बात ध्यान दें कि यह सीधा सीधा इन सब म्यूचुअल फंड्स में निवेश की राय नहीं है, बल्कि ये आपको एक जानकारी के उद्देश्य से बताया गया है। अगर आपको इन म्यूचुअल फंड में निवेश करना है तो फिर आप अपना रिसर्च जरूर करें। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर 5 ऐसे टारगेट मैच्योरिटी प्लान हैं जिनकी एवरेज मैच्योरिटी 3 से 8 साल की है और इनके रेट ऑफ रिटर्न यानी यील्ड भी काफी बढ़िया है। तो सबसे पहला टारगेट मैच्योरिटी प्लान एडलवाइस का है निफ्टी PSU bond plus, जिसका यील्ड है 7.74%, इसकी मैच्योरिटी है 3 साल की और एक्सपेंस रेशियो है 0.15। फिर आप अगला प्लान देख सकते हैं जो है कोटक का, और इसका यील्ड है 7.7%, मैच्योरिटी है 4 साल की और एक्सपेंस रेशियो 0.2% का है। फिर उसके बाद आता है कोटक का ही निफ्टी SDL अप्रैल 2032 में मैच्योर होने वाला प्लान, यानी 8 साल की मैच्योरिटी, और इसका यील्ड है 7.82% जो सब में से अधिक है, और वहीं इसका एक्सपेंस रेशियो है 0.2। उसके बाद आता है बंधन क्रिसल IBX gilt, जिसकी मैच्योरिटी 4 साल की है और इसका यील्ड 7.5% का है और एक्सपेंस रेशियो 0.16 का है। उसके बाद आखिरी आता है ICICI Prudential Nifty PSU bond plus SDL, जिसका मैच्योरिटी 4 साल का है और उसका इफेक्टिव यील्ड 7.6% का है, वहीं इसका एक्सपेंस रेशियो है 0.2% का। तो ये कुछ ऐसे बेस्ट टारगेट मैच्योरिटी प्लान्स हैं जिनके बारे में इन्वेस्ट करने का सोचा जा सकता है। देखिए, टारगेट मैच्योरिटी फंड्स की एक बात सबसे बढ़िया है कि इन सब में एक्सपेंस रेशियो बहुत ही कम है, तो सीधा सीधा लगभग 1% की बचत तो यहीं से दिख जाती है। अब आइए जानते हैं कुछ बेस्ट टिप्स जिससे आपको किसी भी टारगेट मैच्योरिटी प्लान्स में इन्वेस्ट करने से पहले ध्यान देना होगा। अगर आप यह सोच रहे हैं कि यह प्लान्स आम म्यूचुअल फंड से काफी अलग है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि इन्वेस्टमेंट के मामले में जैसा आप साधारण इक्विटी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हैं वैसे ही आप टारगेट मैच्योरिटी प्लान्स में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। देखिए, मैंने आपको बताया था कि टारगेट मैच्योरिटी प्लान 1 साल से लेकर के 10 साल तक की मैच्योरिटी पीरियड में मौजूद है, पर मेरे हिसाब से आप मिनिमम 3 साल और मैक्सिमम 5 साल की मैच्योरिटी वाला प्लान ही लें। अब आप पूछेंगे कि ऐसा क्यों है, तो ऐसा इसलिए है कि 3 साल से ऊपर रखने पर आपको टैक्स में काफी फायदा होगा, जिसके बारे में हमने पहले कैलकुलेशन में बात की थी। और यह बात तो सही है कि 5 साल से ऊपर वाले प्लान्स में आपको बॉन्ड यील्ड अधिक मिल सकती है, पर इतने लंबे समय में जाने पर आपको इंटरेस्ट रेट में फ्लक्चुएशंस का थोड़ा असर दिख सकता है, जिससे आपकी फंड की NAV प्रभावित हो सकती है। अब चूंकि इंटरेस्ट रेट काफी ऊपरी स्तरों पर है और हो सकता है कि आने वाले समय में यह थोड़ा और भी अधिक बढ़े, इसलिए अभी यह सही समय है टारगेट मैच्योरिटी फंड में इन्वेस्ट करने के लिए। अगर आप कोई भी टारगेट मैच्योरिटी प्लान चुनते हैं तो आप बॉन्ड यील्ड तो जरूर देखें, पर केवल रिटर्न के लालच में न पड़ के आप उन बॉन्ड्स की रेटिंग में जरूर देखें। हालांकि अधिकतर टारगेट मैच्योरिटी प्लान्स में गवर्नमेंट के बॉन्ड्स होते हैं जिनकी रेटिंग मैक्सिमम होती है, पर एक बार फिर भी आप बॉन्ड की रेटिंग जरूर चेक कर लें और यह देखें कि आपके फंड में अधिकतम AAA rating वाले बॉन्ड या फिर जीसेक वाले बॉन्ड्स होने चाहिए। दोस्तों, क्या आप जानना चाहते हैं कि बॉन्ड्स की रेटिंग कैसे की जाती है और इसका आपके इन्वेस्टमेंट पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो उसके लिए देखें यह वीडियो।